अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. तो आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Butter Garlic Prawns की रेसिपी, वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल में। तो फिर चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ 300 ग्राम प्राउन्स लिए हैं और इसे हमने अच्छे से क्लीन करके वॉश कर लिया है। और अभी हम इसे थोड़ा साइड में रख देंगे और दूसरी साइड से हम एक पैन को गरम करेंगे। जैसे ही पैन गरम हो जाए हम इसमें ऐड करेंगे तेल। अराउंड टू टेबलस्पून तेल मैंने इसमें ऐड किया है और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। सो, जब तेल गर्म हो जाए हम इसमें ऐड करेंगे प्राउन्स यानी कि झींगे। प्राउन्स ऐड करने के बाद हम प्राउन्स को अच्छे से सारे पैन में स्प्रेड कर लेंगे ताकि ये अच्छे से कुक हो जाए। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे नमक। आप अपने स्वाद के हिसाब से नमक ऐड कीजिए। मैंने इसमें हाफ टी स्पून नमक ऐड किया है। नमक ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसे एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे अच्छे से स्टर करेंगे। जब ये प्राउन्स कलर चेंज कर ले तो हम इसमें बटर ऐड कर देंगे। अराउंड वन टेबलस्पून बटर मैंने इसमें ऐड किया है। बटर ऐड करने के बाद हम इसे बटर के साथ अच्छे से फ्राई कर लेंगे और एक से दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे चॉप की हुई गार्लिक यानी कि लहसुन। और गार्लिक ऐड करने के बाद हम इसे और एक मिनट के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे स्टर करते हुए। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे अराउंड हाफ कप पानी। हाफ कप से भी थोड़ा कम ही पानी मैंने इसमें ऐड किया है। पानी ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक के हम इसे और दो से तीन मिनट के लिए पकाएंगे। सो दो से मिनट, दो से तीन मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। अभी हम यहाँ चेक कर लेते हैं। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे पानी और कॉर्नफ्लावर की स्लरी, थोड़ा सा इसे गाढ़ा करने के लिए, और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे थोड़ा हम पकाएंगे हाई फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर यानी कि ब्लैक पेपर पाउडर और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाई फ्लेम पे और स्टर कर लेंगे। सो, अभी ये प्राउन्स जो है बिल्कुल अच्छे से कुक हो चुके हैं। आप चाहे तो चेक करके देख लीजिएगा। मैंने फ्लेम को ऑफ कर लिया है और इसमें मैं ऐड करूँगी स्प्रिंग ऑनियंस। अगर आपके पास स्प्रिंग ऑनियन अवेलेबल नहीं है तो आप हरी धनिया ऐड कर सकते हो। तो ये बिल्कुल रेडी है फ्रेंड्स सर्व करने के लिए। आप ये रेसिपी फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करना। तो फिर चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।